शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। कलमेश्वर में दिन दहाड़े पति पत्नी पर फायरिंग करने की घटना सामने आई है। सात से आठ लोगों ने यह फायरिंग की है, ऐसी प्रथम जानकारी सामने आई है। यह चौंकाने वाली घटना nagpur जिले के कलमेश्वर में हुई है। सोमवार को करीब 10 बजे के आसपास कलमेश्वर में गोली चलने से मेश्राम गिरोह के मुखिया और पत्नी गंभीर रूप से जख्मी हो गए। गोली चलने की घटना से परिसर में हड़कंप मच गया है। घटना की जानकारी कलमेश्वर पुलिस को लगते ही पुलिस का दलबल मौके पर पहुंचा। समाज जानकारी मिली है कि जयताला निवासी मेश्राम गिरोह का मुखिया गणेश मेश्राम और उसकी पत्नी पर किसी ने गोली चला दी है। इस घटना में उसकी पत्नी प्रियंका मेश्राम भी घायल हुई है। बताया जाता है कि गणेश मेश्राम कुख्यात अपराधी है और उसने कुछ ही दिनों पहले प्रताप नगर में एक शातिर अपराधी गोलू मालिया की हत्या का प्रयास किया था। इसी का बदला लेने के लिए यह गोली चलाई जाने की चर्चा है। इस घटना के बाद परिसर में हड़कंप मचा हुआ है। गोली चलने की घटना के बाद अब गैंगवार की आशंका व्यक्त की जा रही है। INBCN News के लिए कलमेश्वर से योगेश कोरडे की रिपोर्ट।